तो दिस इस ट्रू आर्मस क्लैम मेटर मेटर मेक्स्टेक कंपनी का डीटी 369 मॉडल नंबर है और इसका भी हम लोग अन्बॉक्सिंग करते हैं तो एक गिप्ट बॉक्स के साथ में अंदर एक कैरिंग के साथ है इसका ब्लेक कलर का पाउच है इसके अंदर यह आपका मेंड क्लैम मीटर है उसके साथ जो ऐसे सीरीज हो अब इसका अगर क्लैम मीटर देखेंगे तो मीडियम साइज का है बहुत हेवी भी नहीं है और बहुत छोटा भी नहीं है तो इसलिए आप इसको पकड़के ऑपरेट कर सकते हैं और इसके बाद इसमें दिया एक टेस्ट लिट यह भी अच्छी क्वाल्टी का दिया है टेस्ट लिट हिस्ट को कि अगया है पिन विस आलडए इसके और यह इसका टेमप्रेट्चर प्रोव है इसमें टेमप्रेचर फंक्शन है तो टेमट्रेचर प्रोव भी इसमें आपको मिल जाता है और वाह अपका है मैंउर अब इधर बैटरी कमपाटमेंट में इक स्कूरू दिया हुआ है इसको खोलेंगे तो यहां पर बैटरी इंसेट करेंगे हम लोग कि पहले हम लोग बैटरी इंसेट कर लेते हैं एक नाइन वोल्ट की बैटरी आती है और अगर यह खतम हो जाए दिस्चार्ज हो जाए तो इसली मार्केट में अवेलेबल हो जाती हुआ है कि अगर फंक्शन के बारे में देखेंगे तो यह 6000 काउंट्स के डिस्प्ले के साथ म और इसका वोल्ट जो है 600 वोल्ट एसी डिसी है इसमें साथ में फिर आपको फंक्शन मिल जाएगा रेजिस्टेंस का 60 मेगाउंस तक चेक कर सकते आप रेजिस्टेंस कैपेसिटेंस 6 में 6 मिली फैरेट तक का है इसका फ्रेक्वेंसी 18 किलो आट्स का एंड ड्यूटी साइक अगल मिलेगा कंटिनुटी डायोड तो इतने सारे फंक्शन है में और उसमें एक विनिफेट की आपको टेंप्रेचर का भी फंक्शन मिल जाता है तो उसमें आपको टेंप्रेचर सेल्चियस और फैरेनाट दोन में मिल जाएगा उसका रेंज मानिस 20 से लिए 1000 डिगरी सेल इसको रिमोग करते हैं और देखिए डिस्प्ली को पर जो राय सेड में और इंज कलर की बटन है या पेकलाइट और होल का बटन इसको प्रेस कर रहे है तो अच्छा फिचर कभी अंदेरे में या आप नाइट में यूश कर रहे है तो आपको डिस्प्ली इसली दिखता है खोर और यह पहले हमारा जो पर के बाद रहां रखा सेकंडेंग यह इसी दिपलों लास्ट वनीज कांटिनिटी उसके बाद हमारे यह फ्रेक्वेंसी का रिंज यह तेम्प्रेचर का इसमें प्रोब हमने देखा पहले इसके साथ में था तो तेम्प्रेचर प्रोब करेंगे तो हम चेक कर सकते और यह अगला है एंसी वी नॉन कॉंटेक वोल्टेज में तो तो est чем चेक करेंगे तो करेंगे तो टैस्टा आफ की आपको चेक करना है इसी से हो जाएगा तो कॉम्बन वाले में ब्लेक लगगा ब्लेक वाला प्रोब और अभी हम क्या करेंगे रेड वाला यह पलस वाला जो सागने उसके लेक मिलागाने दोई आपका एक ब्लैक एंड करेंगे अभी हम क्लैंप को लेंगे और फंक्षन को लेंगे इसी इंपेर पे न लेक्के आगे लेना है डिसी ओल्टेज और अपने रखा तो रेडिन या तो यह दिए आपको और सेलेक्शन में द्धान अभी देखिए यहां पर इह फोल्ड बटन भी इस में सिंगल प्रेस करने वेलू जोता है और यह DC वोल्ड प्रेस करेंगे दो अब को एक है यह चला जागा तो भी इमको डिछी ची तो हम्यों यह सेलेट का जो बटनि उससे अप सेलेट कर सकते हैं चार फंक्शन है तो उससे आप एक दूसरे फंक्शन में जा सकते हैं वह यह एक अपर वीप हम आदब आगगा इसका एसका इसका को इसका इस तरह से आपको कंटिउन्यूटी और फिर बागि जो फीचर वुश्टार को मिल व्हों और मुट के साथ मिला हुए ऑफ के लिए उसको भी कि उसमें भी सेम हैं आगे प्लेक्शन देया हुआ है ब्लेक ए दो कलर के प्रोब कनेक्शन एं पीन है इसको ब्लेक वाला कॉमन में लगाएंगे और रेड वाला आपका प्लस वाले इंपुट में है यानि माइनस वाला ब्लेक और प्लस वाला रेड तो इस तरह सब का यह रेडिंग सो करेगा तो देखे टेंपरेचर आप इसको थोड़ा सा हीट करते हैं अलका सा घर्मी देंगे तो और आपका यह इंक्रीज हो रहा है तो